Pencil V/S Eraser, जो pencil और इरेजर दोनों को यूज करते हैं वो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो देखते हैं कौन जीतता है। Let's go. Pencil का आविष्कार उन्नीस सौ चौवन में हुआ और इरेजर का आविष्कार सत्रह सौ सत्तर में हुआ। Pencil को पेड़ों को काटकर और ग्रेफाइट की मदद से बनाया जाता है। इरेजर को पेड़ों से प्राप्त गोंद से बनाया जाता है। Pencil एक बार में इक्कीस मील लाइन खींच सकती है और इरेजर एक बार में सौ मीटर लंबी लाइन को मिटा सकता है। Pencil की इक्कीस कैटेगरीज होती हैं और इरेजर की चार कैटेगरीज होती हैं। Pencil को ड्राइंग बनाने में और छोटी क्लासेस में ज्यादा यूज किया जाता है। इरेजर को pencil का लिखा हुआ मिटाने में यूज किया जाता है। तो आपका फेवरेट क्या है, कमेंट करके बताओ।